Hello and welcome to Gradeup study dot com. तो स्वागत है आपका आज के इंग्लिश के लेक्चर में, और आज हम Preposition को कंटिन्यू करते हैं। और आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Around, Across, For और From के बारे में। I hope इससे पहले जो हमने पढ़े हैं Prepositions वो आपको अच्छे से समझ में आ चुके होंगे। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इस चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। और आपके लिए एक अपडेट है, आप जल्दी से जल्दी Instagram पे आ जाइए, क्योंकि हम वहाँ पे प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं डेली, और साथ ही साथ आपको जीके ट्रिक्स के माध्यम से आप कैसे उसको याद कर सकते हैं उसके रिलेटेड भी वहाँ पे डेली पोस्ट अपडेट होती है। ठीक है, तो इन दोनों का फ़ायदा उठाने के लिए आप जल्द से जल्द Instagram पे आ जाइए, जिसके लिए आपको सर्च करना है gradeup study dot official, या फिर डायरेक्टली आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए तो वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें Around की, तो इसका मतलब बनता है के इर्द गिर्द या फिर के चारों ओर। ठीक है, और ये हमेशा आपका प्लेस और पोजीशन के लिए ही यूज होता है। ठीक है, जैसे कि मान लो कि ये है आपका पेड़, ठीक है, ये आपका पेड़ है। अब पेड़ के इर्द गिर्द मतलब Across द ट्री। ठीक है, मान लो ये है आपकी बिल्डिंग, ठीक है, ये आपकी बिल्डिंग आ गई। अब बिल्डिंग के इर्द गिर्द मतलब Across द बिल्डिंग। तो ये काफ़ी आसान है, इसको आप इजीली से इंप्लीमेंट कर सकते हो। तो चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Children were playing around the tree. जो चिल्ड्रन है वो पेड़ के इर्द गिर्द खेल रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। He sat around the table. वो टेबल के Around में बैठे हुए हैं। ठीक है, या बैठा हुआ है, समझ गए। तो Around का मतलब होता है के इर्द गिर्द या फिर के चारों ओर। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। I walked around the side of the building. मैं बिल्डिंग के चारों ओर वॉक कर रहा हूँ, चल रहा हूँ। ठीक है, तो ये सिंपल सा है, अगर कहीं पे आपको Around से रिलेटेड कोई भी Preposition आएगी तो आप इजीली से कर सकते हो, क्योंकि इसका मतलब एक ही है के इर्द गिर्द या फिर के चारों ओर। तो ये काफ़ी आसान है, इसको आप कर लोगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है Across. अब देखो, Across का कोई भी एक सिंगल मीनिंग नहीं है। Across अगर किसी एक सेंटेंस में लग जाएगा तो वहाँ पे Across का मतलब चेंज हो जाएगा, अगर ये किसी दूसरे सेंटेंस में लगेगा तब इसका मतलब और बन जाएगा। ठीक है, तो इस पे आपने थोड़ा सा फोकस करना है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Across का पहला यूज कहाँ पे होता है। तो पहला यहाँ पे Across का मतलब बनता है के उस पार, मतलब on the opposite side of. ठीक है, जैसे कि, जैसे कि ये है नदी, ठीक है, तो के उस पार, तो यहाँ पे आपका Across यूज किया जाएगा। तो एग्जाम्पल देखते हैं। My best friend lives on the opposite side of the river. तो यहाँ पे on the opposite side of की जगह पे हम Across का यूज कर सकते हैं। तो फिर क्या बन जाएगा, my best friend lives across the river, मतलब उस रिवर के पार मेरा फ्रेंड रहता है। समझ गए। तो इसका पहला यूज क्या है, के उस पार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट Across का मतलब है इस पार से उस पार, मतलब from one side to another. देखो अब इसका एग्जांपल देखते हैं। A bridge is laid across the river. अब देखो ये रिवर है, ठीक है। अब यहाँ पे बना हुआ है इसके ऊपर ब्रिज, ठीक है, क्या बना हुआ है? ब्रिज बना हुआ है, समझ गए। तो यहाँ पे हम Across का यूज किस सेंस में करेंगे? इस पार से उस पार, समझ गए। एग्जाम्पल देखते हैं, a bridge is laid across the river. तो लेड का मतलब होता है बिछाना, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका ब्रिज है वो नदी के एक साइड से दूसरी साइड तक बिछाया हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब बनता है a bridge is laid across the river. तो यहाँ पे Across का मतलब क्या हुआ? एक साइड से दूसरी साइड, समझ गए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे Across का मतलब बनेगा दोनों तरफ, मतलब बोथ साइड, समझ गए। देखो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Across का मतलब हर एक सेंटेंस में अलग-अलग बन रहा है, ठीक है। तो इसको आपने थोड़ा ध्यान से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है? दोनों तरफ, मतलब बोथ साइड। तो एग्जाम्पल क्या है? He threw the luggage across his shoulder. उसने जो लगेज है तो वो उसने अपने दोनों कंधों पे उठाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे Across का मतलब क्या बन रहा है? दोनों तरफ, मतलब बोथ साइड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट है गो Across, मतलब से होकर गुजरना, ठीक है। तो यहाँ पे गो इसके साथ ऐड किया गया है, तो गो Across मतलब से होकर गुजरना। अब एग्जाम्पल देखते हैं, Rita and Ravi were going across the field. तो यहाँ पे इसका मतलब क्या बना? रीता और रवि खेत से गुजर रहे हैं, तो से गुजरने का मतलब बनता है गो Across, समझ गए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है कम Across, अचानक मुलाकात होना। अब देखो यहाँ पे Across का मतलब ही बदल गया सारा का सारा, ठीक है। अब इसको हम मुलाकात करने की सेंस में भी यूज कर सकते हैं। अब कैसे, एग्जांपल देखते हैं। When I was going to market I came across Mohan. जब मैं मार्केट में गई या फिर गया तो मेरी मोहन से अचानक मुलाकात हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे Across का मतलब क्या बनता है? अचानक मुलाकात होना, समझ गए। अब आपको एक बात का ध्यान रखना है कि कम Across के साथ कभी भी सडनली या फिर विद यूज नहीं होगा, समझ गए। तो इसको आपने थोड़ा सा ध्यान देना है, नोट करके इसको आपने लिख लेना है, ओके। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तो अभी हमने पढ़ा around और Across के बारे में, तो चलिए अब हम पढ़ेंगे For और From के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें For की, तो For को हम तीन जगहों पे यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है, के कारण, के लिए, के उद्देश्य से, के रूप में हम For का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो For है इसका मतलब बनेगा के कारण, के लिए, के उद्देश्य से, समझ गए। एग्जाम्पल देखो, आपको और अच्छे से समझ में आएगा। इट्स For मी, ये मेरे लिए है, है ना। तो किसके लिए? मेरे लिए। नेक्स्ट है वेट For मी, मतलब मेरे लिए प्रतीक्षा करो। तो किसके लिए करो? मेरे लिए करो। तो यहाँ पे आपका For के लिए यूज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है गो For हेल्प, मदद के लिए जाओ। तो किसके लिए जाओ? हेल्प के लिए जाओ, मदद के लिए जाओ। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। डू इट For मी, मेरे लिए करो, ठीक है। फिर से For के लिए के सेंस में यूज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। I went for a walk, मैं टहलने के लिए चला गया। तो किसके लिए? टहलने के लिए या फिर वॉक पे, है ना। तो यहाँ पे जो आपका For है तो वो के लिए के सेंस में यूज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। आई केम For यू, मैं तुम्हारे लिए आया। किसके लिए आया? तुम्हारे लिए आया।
है ना। I went For help, मैं मदद के लिए गया। किसके लिए गया? हेल्प के लिए गया, ठीक है। तो यहाँ पे For का मतलब हो रहा है के लिए, समझ गए। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। I am coming back For help, मैं तुम्हारे लिए वापिस आ रहा हूँ। तो फिर से यहाँ पे For का मतलब बन रहा है के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। He will suffer for his bad habits, वह अपनी बुरी आदतों के कारण बीमार पड़ जाएगा। किसके कारण? अपनी बुरी आदतों के कारण। तो यहाँ पे For का मतलब बन रहा है के कारण, ठीक है। तो के कारण, के लिए, के उद्देश्य के रूप में हम For का यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। लास्ट एग्जाम्पल देखते हैं। These toys are For children, ये खिलौने बच्चों के लिए हैं। तो फिर से For का मतलब के लिए बन रहा है, ठीक है। तो के कारण, के लिए और के उद्देश्य के लिए हम For का यूज कर सकते हैं। तो ये रहा For का पहला यूज। अब दूसरा देखते हैं। दूसरा है समय अवधि बताने में। तो यहाँ पे For का मतलब बन जाएगा तक या फिर से, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे For का मतलब बनेगा तक या फिर से के सेंस में, लेकिन कब? जब समय अवधि बताई जा रही हो, ठीक है। एग्जाम्पल देखते हैं। They were in the village for a month, they were in the village for a month, वे लोग एक महीने तक गांव में थे। तो यहाँ पे For का मतलब बन रहा है तक या फिर से की सेंस में बन रहा है, और बात चल रही है यहाँ पे समय अवधि की, ठीक है, For ए मंथ। तो they were in the village for a month, वे लोग एक महीने तक या फिर वे लोग एक महीने से गांव में थे। तो यहाँ पे तक और से के रूप में हम For का यूज कर रहे हैं और यहाँ पे समय अवधि बताई जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। He was living in Delhi for three months, फिर से यहाँ पे समय अवधि बताई जा रही है, वह तीन महीने तक दिल्ली में रह रहा था। तो यहाँ पे तक की सेंस में For का यूज हो रहा है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। I had been waiting for you for an hour, अब यहाँ पे समय अवधि बताई जा रही है, ठीक है, For एन आवर। अब यहाँ पे For you, यहाँ पे इसका जो पहला रोल था, ठीक है, किसके लिए? तुम्हारे लिए, ठीक है। तो उस सेंस में यहाँ पे For का यूज किया जा रहा है, जिसका यहाँ पे मतलब है के लिए। I have been waiting for you, किसके लिए? तुम्हारे लिए। तो उस सेंस में यहाँ पे For का यूज किया गया है और इस For का यूज यहाँ पे समय अवधि बताने के लिए किया गया है, ठीक है, समय अवधि बताने के लिए किया गया है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। I am here for two hours, मैं दो घंटे से यहाँ पर हूँ, मैं दो घंटे से, तो फिर से यहाँ पे से के सेंस में For का यूज किया जा रहा है और यहाँ पे समय अवधि बताई जा रही है, कब से? दो आवर से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। I was here for two hours, मैं दो घंटे तक यहाँ पर था, ठीक है। ये पास्ट टेंस हो गया, ये आपका प्रेजेंट टेंस हो गया, समझ गए। नेक्स्ट चलते हैं। I will work here for just an hour, मैं यहाँ सिर्फ एक घंटे तक काम करूंगा। तो यहाँ पे तक की सेंस में For का यूज किया जा रहा है, मैं यहाँ पे सिर्फ एक घंटे तक काम करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे समय अवधि बताई जा रही है और For का यूज किया जा रहा है तक की सेंस में।
समझ गए? चलिए तो चलिए इसका थर्ड यूज देखते हैं। और इसमें For का मतलब बनेगा आपका में, तक, का, की, लेकिन यहाँ पे कॉस्ट की बात की जाएगी, ठीक है। तो जब कॉस्ट की बात की जाएगी तो उस सेंस में आपका For का मतलब बन जाएगा में, तक, का और की, ठीक है। चलिए एग्जांपल से इसको समझेंगे। I have bought this candy for one rupees, मैंने ये टॉफी एक रुपए में खरीदी। तो यहाँ पे कॉस्ट की बात की जा रही है और For का यहाँ पे मतलब बन रहा है एक रुपए की, ठीक है। तो की की सेंस में यहाँ पे For का यूज किया जा रहा है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। I bought this bike for fifty five thousand rupees, मैंने ये बाइक पचपन हजार में खरीदी। तो यहाँ पे For का मतलब बन रहा है मैं, ठीक है। तो मैं, और बात की जा रही है यहाँ पे कॉस्ट की, समझ गए। तो इस तरह से For का यूज किया जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे From के बारे में। तो I hope आपको For का यूज समझ में आ चुका होगा। For का यूज हम तीन तरह के सेंटेंस में करेंगे, एक के लिए, के उद्देश्य से, या फिर के कारण के रूप में हम For का यूज करेंगे। दूसरा समय अवधि, टाइम पीरियड बताने के लिए हम For का यूज करेंगे। और तीसरा किसी की कॉस्ट बताने के लिए हम For का यूज करेंगे। समझ गए? तो ये रहा आपका For का यूज। अब हम पढ़ेंगे From का यूज। तो सबसे पहला यूज From का कहाँ पे किया जाएगा? तो डेफिनेशन देखो यहाँ पे, From का प्रयोग से के रूप में किया जाएगा, मतलब From का मतलब होता है से, ठीक है। तो From का प्रयोग से के रूप में किया जाएगा जब कहीं से आने का बोध हो या फिर किसी स्थान से अलग होने का बोध हो, तो वहां पे आपका From यूज किया जाएगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल से इसको समझेंगे। She is coming from Jaipur, वो किसी जगह से आ रही है। कहां से आ रही है? जयपुर से आ रही है। तो यहाँ पे कहीं से आने का बोध हो रहा है, ठीक है। तो उस केस में यहाँ पे From का यूज किया जाएगा। ओके, यहाँ पे देखते हैं, the wind is coming from the north, जो हवा है वो नॉर्थ साइड से आ रही है, तो यहाँ पे फिर से कहीं से आने का बोध हो रहा है, हो रहा है ना। तो उस केस में भी यहाँ पे From का यूज किया गया है। नेक्स्ट चलते हैं, mangoes are falling from the tree, तो यहाँ पे जो आपका मैंगो है वो ट्री से अलग हो रहा है, ठीक है। तो किसी से अलग होने का बोध जब होगा तब भी From का यूज किया जाएगा, ठीक है। जैसे कि हिंदी में क्या था, हिंदी में था आपका कारक, ठीक है। तो वहां पे एक कारक था अपादान, तो अपादान कारक भी आपका इसी सेंस में यूज किया जाता था, ठीक है। इसमें क्या था, से, किसी से जब अलग होने का बोध हो तो वहां पे आपका From यूज होगा और यहाँ पे आपका वो अपादान कारक बन जाएगा, ठीक है। तो मैं ये जस्ट आपको हिंदी के साथ रिलेट कर रहा था क्योंकि कारक आपके हिंदी सेक्शन में पूछे जाते हैं, ठीक है। इसको हम करेंगे कंप्लीट, कोई बात नहीं, आप टेंशन ना लो।
तो पहला पॉइंट आपको समझ में आया। From का यूज हम से के रूप में करेंगे। कब करेंगे? जब कहीं से किसी के आने का बोध हो या फिर कोई चीज किसी से अलग हो रही हो, तो वहां पे हम From का यूज करेंगे। ओके, तो चलिए अब हम सेकंड यूज देखते हैं। From का प्रयोग हम से के रूप में करेंगे। कब करेंगे? जब पॉइंट ऑफ टाइम की बात की जा रही हो। पर शर्त क्या है कि जो आपका सेंटेंस होगा वो फ्यूचर होना चाहिए। From का यूज हम करेंगे पॉइंट ऑफ टाइम बताने के लिए करेंगे, लेकिन शर्त क्या है कि जो आपका सेंटेंस होगा वो आपका फ्यूचर होना चाहिए। अब क्वेश्चन बनता है, चलो ठीक है फ्यूचर के लिए हमने लगा दिया From, लेकिन अगर पास्ट और प्रेजेंट होगा तब हम क्या यूज करेंगे? तो यहाँ पे देखो, अगर जो आपका सेंटेंस है वो अगर फ्यूचर होगा तब आपने यूज करना है From, ठीक है। लेकिन अगर पास्ट और प्रेजेंट होगा और आपको पॉइंट ऑफ टाइम बताना है तब आपने सिंस का यूज करना है, ठीक है। Since morning, since evening, since two o'clock, ठीक है। लेकिन कब? जब आपका सेंटेंस पास्ट और प्रेजेंट टेंस में होगा। समझ गए? तो चलिए अब हम एग्जाम्पल से इसको समझेंगे। पहला एग्जाम्पल क्या है? I have been teaching since morning. अब यहाँ पे जो आपका सेंटेंस है तो ये है आपका प्रेजेंट, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे सिंस का यूज किया गया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, I had been teaching since morning. अब यहाँ पे आपका सेंटेंस है पास्ट में, इसमें है पास्ट में, तो यहाँ पे सिंस का यूज किया गया है। लेकिन यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम बताया जा रहा है। पॉइंट ऑफ टाइम मतलब सुबह तो सुबह ही, सुबह से शाम नहीं हो सकती, सुबह से दोपहर नहीं हो सकती, तो वो सुबह से ही पढ़ा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ टाइम की बात की जा रही है। लेकिन यहाँ पे जो आपका सेंटेंस है वो है प्रेजेंट में, इसलिए सिंस का यूज किया गया है। यहाँ पे आपका जो सेंटेंस है वो है पास्ट में, इसलिए सिंस का यूज किया गया है। लेकिन नेक्स्ट देखिए, I shall have been teaching from morning. अब ये जो आपका सेंटेंस है ये है आपका फ्यूचर, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे From का यूज किया गया है और साथ में आपका पॉइंट ऑफ टाइम बताया जा रहा है, ठीक है। From मॉर्निंग, वो मॉर्निंग से पढ़ाना शुरू करेगा या फिर पढ़ाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फ्यूचर टेंस की बात की गई है, तो इसलिए यहाँ पे From का यूज किया गया है। समझ गए? तो आपको बस इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। From का तीसरा यूज हम यहाँ पे देखेंगे। From का प्रयोग से के रूप में किया जाएगा जब किसी बीमारी से या फिर किसी कारण से का बोध हो। मतलब From का यूज हम करेंगे किसी बीमारी से या फिर किसी कारण से, ठीक है। तो अगर आप इसके एग्जाम्पल देखोगे तभी आपको और बेहतर से समझ में आएगा। पहला एग्जाम्पल क्या है? He is suffering from malaria. अब आपके दिमाग में बीमारी से रिलेटेड एक बात बैठ गई होगी कि बीमारी से पहले, कि बीमारी से पहले हमेशा ऑफ का यूज किया जाता है। मैं आपकी बात मानता हूं, लेकिन यहाँ पे एक्सेप्शनल केस काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी बातों को ध्यान में रखना है। हर एक बीमारी के नाम के पीछे ऑफ का यूज़ कभी भी नहीं किया जाता है। ऑफ का यूज किया जाता है लेकिन वहाँ पे कुछ कंडीशंस अलग है, ठीक है। और आज की इस वीडियो में आपकी हर एक कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। ओके, तो देखो यहाँ पे he is suffering from malaria, तो एक फिक्स Preposition है सफरिंग या फिर सफ़र, इसके साथ हमेशा आपका From ही लगेगा। कहीं भी अगर आपको किसी भी सेंटेंस में सफ़र देखने को मिल गया और उसके साथ यहाँ पे लिखा गया है डैश और उसके आगे किसी बीमारी का नाम, ठीक है, किसी भी डिजीज का नेम लिखा गया है। तो सफ़र के बाद हमेशा फ्रॉम का यूज किया जाता है। ये जो आपकी Preposition है ये फिक्स है, ये कभी भी चेंज नहीं हो सकती। मतलब सफ़र के साथ, सफरिंग के साथ, सफर्ड के साथ हमेशा फ्रॉम का यूज किया जाता है। ये आपने आज ही बात को नोट कर लेना है, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, ही डाइड ऑफ मलेरिया। तो अब यहाँ पे देखो, ये है बीमारी का नाम और इसके पीछे आ गया ऑफ। अब क्यों आया, यहाँ पे देखो, death from a specific cause. अगर सेंटेंस में किसी स्पेसिफिक कॉज का जिक्र किया गया हो तो वहां पे आपका ऑफ का यूज किया जाएगा। अब आप बोलोगे सर स्पेसिफिक कॉज कैसा? अब कोई आदमी जो है वो मर गया है, उसके पीछे कारण क्या है, एक स्पेसिफिक कारण। तो यहाँ पे कारण क्या है कि भाई उसको मलेरिया था इसलिए वो मर गया, ठीक है। तो ये एक आपका स्पेसिफिक कॉज है, समझ गए। नेक्स्ट एग्जांपल देखो, he died from over eating. ये आपका एक इनडायरेक्ट कॉज है। कैसे? कोई आदमी मर गया, उसके पीछे रीजन क्या है, उसने अधिक खाना खाया और अधिक खाना खाने के कारण उसके बॉडी में कुछ चेंजेस हुए होंगे। मेन रीजन यहाँ पे नहीं बताया गया है, सिर्फ यहाँ पे लिखा गया है कि उसने ओवर ईटिंग की, मतलब उसने अधिक खाना खा लिया था, लेकिन एक स्पेसिफिक कॉज उसने यहाँ पे नहीं बताया, तो इसलिए यहाँ पे फ्रॉम का यूज किया गया है, समझ गए। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, he died from kidney failure. देखो अब यहाँ पे लिखा गया है कि वो मर गया है और उसके पीछे का कारण क्या है कि उसकी जो किडनी है वो फेल हो गई थी। ठीक है, मैंने मान लिया कि उसकी किडनी फेल हो गई, लेकिन उसकी किडनी फेल क्यों हो गई, उसको कुछ ना कुछ बीमारी तो लगी होगी, ठीक है। तो किडनी फेल होना एक इनडायरेक्ट कॉज है। अब यहाँ पे स्पेसिफिक कॉज क्या हो सकता था कि उसको शुगर थी, ठीक है, शुगर के कारण भी किडनी फेल हो जाती है। तो, तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक कॉज क्या बनना था, शुगर, ठीक है, ही डाइड ऑफ शुगर, इस तरह से यहाँ पे सेंटेंस बन सकता था। लेकिन यहाँ पे बात की गई है कि अब उसकी जो किडनी है वो फेल हो गई थी, जो एक इनडायरेक्ट कॉज है, है ना। तो इसलिए यहाँ पे फ्रॉम का यूज किया गया है, समझ रहे हो ना। तो ये फंडा है इन दोनों के बीच में, ऑफ और फ्रॉम के बीच में ये फंडा है। ओके, नेक्स्ट देखो, ही डाइड बाय पॉइजन। अब यहाँ पे बाय का यूज किया गया है, क्यों? क्योंकि उसकी जो डेथ है वो किसी से हुई है। अब यहाँ पे से क्या है, अब यहाँ पे जो से है वो है यूजिंग के सेंस में, उसने किसका इस्तेमाल किया मरने के लिए, यहाँ पे पॉइजन मतलब जहर का इस्तेमाल किया, तब यहाँ पे बाय का यूज किया गया। अब उसने यहाँ पे हैंगिंग का इस्तेमाल किया, मतलब, मतलब फंदा लगाया, तो फंदे का यहाँ पे इसने इस्तेमाल किया। तो मरना किसी की सहायता से, तो वहां पे आपका बाय का यूज किया जाएगा, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो इसका फोर्थ यूज क्या है, फ्रॉम का प्रयोग से के रूप में किया जाता है जब एक चीज से दूसरी चीज बनाने या परिवर्तन करने का बोध हो। अब देखो, मैंने सुबह भैंस से दूध निकाला, इसका मैंने बना दिया दही, ठीक है, इसका मैंने बना दिया दही। तो यहाँ पे मैंने मिल्क से दही बना दिया, ठीक है, मतलब उसको पूरा का पूरा कन्वर्ट कर दिया। अब ये दही है, इसको आप दूध नहीं बोल सकते। अब यहाँ पे मैंने क्या किया कि मिल्क को पूरा का पूरा दही में बदल दिया। तो यहाँ पे आपका फ्रॉम का यूज किया जाएगा, एक बात, ठीक है। अब दूसरा देखो, ये एक ईंट है, बड़ी सारी ईंटों को मैंने मिलाया और एक मकान बना दिया, ठीक है, एक घर बना दिया मैंने। तो यहाँ पे मैंने किसी को भी कन्वर्ट या फिर मॉडिफाई नहीं किया। जो ईंट थी वो ईंट ही है, ठीक है, जो ईंट थी वो ईंट ही है, बस उनको जोड़ के एक घर बना दिया। तो इस केस में आपका फ्रॉम का यूज नहीं किया जाएगा, किसका यूज किया जाएगा? ऑफ का यूज किया जाएगा। तो इन दो बातों का आपको ध्यान रखना है, समझ गए। एग्जाम्पल देखो, we make curd from milk, हमने दूध से दही बनाया। तो यहाँ पे दूध से दही बनाया। अब ये दूध था, ये दही था, इसको हम दूध नहीं बोल सकते। यहाँ पे हमने दूध को पूरी तरह से दही में परिवर्तित कर दिया, ठीक है। तो उस केस में यहाँ पे फ्रॉम का यूज किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे उसको हमने मॉडिफाई कर दिया, कन्वर्ट कर दिया, समझ गए। नेक्स्ट एग्जांपल देखो, we make steel from iron. अब देखो, अगर हम आयरन के साथ कार्बन को मिला दें तो आपकी स्टील बन जाती है, ठीक है। और जो स्टील है वो स्टील ही है, इसको आप आयरन नहीं बोल सकते, ठीक है। जो आयरन है वो आयरन ही है, इसको आप स्टील नहीं बोल सकते। जब आयरन के साथ हम कार्बन को मिलाते हैं तब आपकी स्टील बनती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी कन्वर्जन हुई, ठीक है। तो उस केस में यहाँ पे फ्रॉम का यूज किया गया है, समझ गए। तो यहाँ पे मॉडिफिकेशन और इसकी कन्वर्जन हुई, किसकी हुई? आयरन की हुई, किसमें हुई? स्टील में हुई। मतलब आयरन से स्टील में हमने कन्वर्ट इसको किया, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फ्रॉम का यूज किया गया है। नेक्स्ट देखो, this house is made of bricks, ये घर ईंटों से बना हुआ है। अब देखो ये क्या है? ये ईंट है। अब ये क्या है? ये घर है। लेकिन ठीक है, इसको हम इस तरह से भी बोल सकते हैं, ये एक ईंटों का ढेर है, एक वेल शेप्ड ढेर है, ठीक है। तो यहाँ पे ईंटों को कोई भी कन्वर्जन नहीं किया गया है, जो आपकी ईंट है वो एज इट इज ही आपके घर में है, ठीक है। वैसे ही जो आपकी स्टील है वो एज इट इज ही आपके ब्रिज में लगी हुई है। A bridge is made of steel, तो जो आपकी स्टील है वो एज इट इज आपके ब्रिज में लगी हुई है। यहाँ पे कोई भी मॉडिफिकेशन या फिर कोई भी कन्वर्जन नहीं है, समझ रहे हो ना। तो ये डिफरेंस है फ्रॉम और ऑफ में। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। तो आज के इस वीडियो में हमने पढ़ा अराउंड के बारे में, ठीक है, Across के बारे में, For के बारे में और From के बारे में। आई होप आपको अच्छे से ये समझ में आ चुके होंगे। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और हम इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे।
तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक करें। आपके पास जितने भी फेसबुक, Instagram, WhatsApp Group है तो वहाँ पे आप इसको शेयर भी कर सकते हैं ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा मिल पाए, ठीक है। और अभी तक अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। तो जैसे कि आपको पता है, हमारी हर एक वीडियो की पीडीएफ हमारे Telegram चैनल पे मिल जाती है, जिसका लिंक है T dot M E slash gradeup study. तो जिन लोगों ने अभी तक Telegram को ज्वाइन नहीं किया है तो वो जल्द से Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमारी हर एक लेक्चर की पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाती है, ओके। और जो लोग अभी तक हमारे साथ Instagram पे नहीं जुड़े हैं तो वो जल्द से जल्द इसको फॉलो कर लें, क्योंकि यहाँ पे हम प्रीवियस ईयर के एमसीक्यू क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं डेली, ठीक है। और साथ ही साथ जी के ट्रिक्स के साथ आप कैसे याद कर सकते हैं उसकी भी आपको एक पोस्ट डेली प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो यहाँ पे आपके लिए काफ़ी मटेरियल अपलोड हो रहा है, तो जिन लोगों ने Instagram को फॉलो नहीं किया है तो वो जल्द से जल्द इसको फॉलो कर लो, ठीक है। जिसका लिंक है Instagram dot com slash gradeup study dot official, या फिर आप डायरेक्टली Instagram पे सर्च कर सकते हैं gradeup study dot official. और फेसबुक पर फॉलो करने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज पे आ सकते हैं, जिसका लिंक है Facebook dot com slash grade up study. इन तीनों का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप जल्द से जल्द इनको फॉलो और ज्वाइन कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।